को चेलो फेंड्स मेरे नाब दीव्य Śांगर है आज कामा टॉपिक है जे इस्ट इसी जे लो फॉर किसे फायल करना कैसे फायल करना यह लाइफ डैमवी देखेंगे और सारी कॉंडिशंस संभरेंगे कि किसे केसे कारना हो फायल करना ऊपकर इसफायल करना है यह compulsory form है manufacturers के लिए जो job workers को goods देते हैं या goods उन से receive होता है तो क्या क्या conditions हैं जो fulfill होंगी जब job worker को manufacturer goods दे सकता है and कब आपको यह ITC04 form file करना होगा due date क्या होगी यह चीज़ें समझते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि किसे fill करना है who need to file ITC04 तो कोई भी registered person जो चालान के थुरू goods अपने move करता है job worker के लिए अगर sale invoice rate कर रहा है तो कोई ज़रुत नहीं आपको ITC04 file करने के एकना without duty अगर चालान के थुरू मतलब delivery चालान के थुरू job worker को goods send करते हैं जो goods आपको return back होने या फिर job worker की site से sale होने हैं तो उसे ये detail fill करनी होगी अगर आपने input और capital goods move की है job worker को या फिर आपने receive की है input या capital goods job worker से जो आपने पुराने tax periods में पहले कभी बेजे थे वो goods आप पर वापस आए या फिर job worker से job worker के पास goods जा रहे हैं एक job worker ने दूसरे job worker को काम hand over कर दिया sub contract दे दिया तो अगर ऐसा भी condition है तो उसमें भी goods move हो रहा है तो उसमें ITC 04 फिल करना है principal को मतलब जो actual owner है जिसने job worker job work के लिए अपने goods transfer किये हैं या फिर capital goods transfer किये हैं या फिर जब product complete हो गया तो direct supply कर रहे है है job worker से job worker के premises से लेकिन इसमें यह condition याद रखना कि अगर job worker के premises सप्लाई कर रहे हैं तो वह प्रेमाइस एडिशनल प्लेस में add होना चाहिए principal के मतलब जो आपका registration certificate है वहाँ पर वह job worker का address आना कंपल सरी है तो इन चाहरों कंडिशन में अगर principal ने goods move किये या job worker के थ्रू गोड्स मूव हुए हैं तो ITC 04 फाइल करना कंपल सरी है इसकी filing date क्या होगी filing date है 25th of next month of succeeding quarter मतलब आपका quarter जैसे मालीजी जुलाई अगर सेप्टमबर है तो 25 अक्टूबर तक होगी लेकिन आपको बताते हूं जुलाई अगर सेप्टमबर quarter की date extend हो गई है वो date 13 November है तो अगले quarter से आपको जैसी quarter end होगा उसके बाद जो next month होगा उस इसके बाद आपसे बात करते हैं कि निल return file करना compulsory है नहीं मान लीजिए आपने किसी तरह के भी ये goods move नहीं किये तो आपको return file करनी है तो compulsory नहीं है अगर आपने कोई goods job worker को दिये या job worker से receive हुए है या फिर job worker के premises से supply हुए है या job worker से दूसरे job worker के पास goods अप्लाई हुए ह इन चारों कंडिशन के लावा और किसी कंडिशन में आपको ये form file करने की जबदत नहीं है अगर goods return नहीं हुए supply नहीं हुए input के लिए within one year का period है या capital goods के लिए three year का within this period अगर goods return नहीं हुए तो मान लिए जाएगा वो आपने actual supply किया है और आपको supply पर tax देना पड़ेगा plus interest देना पड़ेगा और supply की date क्या मानी जाएगी जब आपने actual transfer किया था मान लिए आपने जो एक साल पहले transfer किया था job worker को वही date मानी जाएगी उस date से interest calculate होगा और supply की date पर ही माने जाएगी तो आपको tax plus interest पर करना पड़ेगा अगर आपके ये goods return नहीं हुए input goods one year में return नहीं हुए and capital goods three year में return नहीं हुए अब हम देखते हैं live demo की return कैसे file होगी offline utility available है तो वह भी हम देखते हैं पहले gst.gov.in पर जाएंगे उसके बाद आपको download option दिखेगा download option में जाएंगे जैसे आपको ये उपर का सब देख रहा है download option का download पर गए offline tools पर गए आपको ये itc04 offline tools हो रहा है itc04 को हम click करेंगे तो automatically file download होना start हो जाएगी तो ये file जब हम open करेंगे download के बाद तो इसमें आपको एक file excel sheet दिखेगी ये excel sheet automatically सारी चीज complete करे हुए है इसमें auto validation option है json file इसी से आपकी generate हो जाएगी तो json file generate करने के वाद हम upload कर सकते है तो excel sheet देखते है कि excel sheet में क्या करना है हमें क्या open करना है तो excel sheet जब open होगी तो आपको इस तरह की file open होगी इसमें 4 sheets है help instructions import export file manufacture to job worker and job worker to manufacturer तो हमें सबसे पहले import export file में आना है यहाँ पर अपना GST number देना है जो मैंने आपको दिखाया है जीस्ट आन रोर नॉमबर 7 बे रेटर्न इयर देना है आपको रेटर्न फालिंग क्वार्टर देना है तो क्वार्टर यह जुलाई अगर सेप्टमबर के लिए हम अभी चेक करते हैं इसके बाद अगली इसमें बहुत बेसिक चीज है डिटेल वर नहीं है आपको एक तो जीस्ट नंबर आप जोब वरकर अगर जोब वरक अंदर इस्टर्ड है तो आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं ब्लैंक अगर छोड़ रहे हैं तो उस केस में आपको इस्टेट देना कंपल सरी है इसे ही जोब वरकर के बाद चालान नंबर क्योंकि आपको जैसा मैंने बता रहे था कि चालान की डीटेल से नहीं है जो इस्टॉक ट्रांसपर करेंगे अगर आप सप्लाई कर रहे हैं तो इन्वाइस करना है लेकिन अगर जोब वरकर को दे रहे हैं विदाव डूटी पिर अगर आप कोई प्रोड़क्त दे रहे हैं तो वह आपको प्रोड़क्त की डीटेल्स लिखनी होगी उसके बाद कॉंटिटी कोड क्या है जैसे बंडल हो गया नंबर हो गया या पिर जो भी यूनिट है उस प्रोड़क्त की वह आपको देने है को इंटल सैड्स ऐसे आप supply करते तो क्या applicable है तो टेक्स रेट भी आपको देना कंपल सरी है टेक्स आपका हमेसा जीरो calculate होगा क्योंकि यह हम without duty generate कर रहे हैं without duty stock transfer कर रहे हैं otherwise तो आप invoice stage करते इसके बाद आपको errors आप जब validate sheet करेंगे तो मालुम पड़ जाएगा error है या नहीं similarly अगर आपको unrested के लिए detail फिल करनी है तो वही फिल करनी है जो पर राइस्ट के लिए करनी है वस JST नमबर नहीं देना होगा आपको और बाकी सारी चीज़ें आपकी automatically आ जाएंगे आप validate sheet करके चेक कर सकते हैं कि यह ठीक है या नहीं यह बिलकुल seat है दोनों आपकी रो validate हो गई है इसके बाद job worker से अगर कोई goods आया है रिटर्न हुए है या फिर job worker ने दूसरे job worker को goods move की है या job worker ने खुद अपने यहां से supply कर दी है तो वह सारी चीज़ आएंगी job worker to manufacturer वाली seat में तो इसमें क्या की detail फिल करनी है जी एस्ट नमबर आप जोब वर्कर देना है आपको कौन से job worker से आपको goods return हो रहा है या फिर कौन से job worker दूसरे job worker को stop transfer कर रहा है तो माली जी अगर goods किसी और job worker को पहला वाला job worker transfer कर रहा है तो इसमें आपको detail देनी है इस्टेट कौन से स्टेट से हो रहा है आपको nature of transaction सेलेक्ट करना है nature of transaction में आपको सारे option दिख जाएंगे कि goods receive back हो रहे है job worker से मतलब वापस आ रहे है job worker से या job worker दूसरे job worker को stock move कर रहा है या फिर goods supply कर रहा है चालान नमबर की ज़र्वत पढ़ेगी किस चालान पर आपने पहले job worker को stop transfer किया था इसके बाद original चालान डेट क्या थी इसके बाद आपको detail fill करनी होगी जो दूसरा job worker stop transfer कर रहा है तो वह वह एक चालान के ऊपर ही stop transfer करेगा चालान रेच करेगा तो चालान नमबर की क्या detail है कौन सी डेट है GST नमबर अगर दूसरे job worker पर है तो वह देगा अगर नहीं है तो नहीं देगा लेकिन state compulsory हो जाएगा ऐसे ही आगे description of goods क्या description से stop transfer कर रहा है क्या quantity है और क्या tax sale value है तो यह सारी details इसमें fill करनी होगी तो इसमें कौन-कौन से options में detail फिल करनी है एक तो पहला job worker दूसरे job worker पर stop transfer कर रहा है या फिर job worker से goods return आ रहा है या फिर तीसरा option job worker के यहां से ही supply हो रहा है job worker आपको बाप से return नहीं कर रहा है वहीं से sale हो रही है तो दूसरा example भी देख लेते हैं अगर आप goods receive back कर रहे हैं job worker से तो जो detail वरी थी चला detail if goods send to another job worker यह detail आपको fill करना compulsory नहीं होगा आपको सीधे details fill करनी है जो आपको quantity return हो रही है ऐसे ही अगर आपने good supply दिखाएंगे तो supply के case में आपके पास invoice की detail देना compulsory हो जाएगा तो इसमें क्या होगा जीस्ट नमर और जोब वरकर देना है इस्टेट देना है goods supplied from job worker की location से हम good supply कर रहे है और चानल नमर क्या था date क्या थी इसके बाद invoice जो हम रेच करेंगे sale के लिए वह invoice की detail देना compulsory हो जाएगा date देना जरूरी है goods कौन से हम sale कर रहे है या supply कर रहे है उसकी detail देना जरूरी है तो इसमें tax sale value भी आजाएगी क्योंकि tax भी लगेगा तब detail समझ गए अगर आप goods दूसरे job worker को भेज रहे हैं तो पहले चालान की details आपको देनी होंगी प्लस जो नया चालान आप generate करेंगे दूसरे job worker के लिए तो उसकी details भी आपको देनी पढ़ेंगी plus product की detail तो आपको देनी है ऐसे ही दूसरे case में क्याता है अगर goods वापस आ रहे है job worker से तो ओरजिनल चालान की details तो आपको देनी है कि किस चालान से job worker पर product गया था इसके बाद आपको product की detail देनी है अगर goods supply करता है job worker, supply हो रही है job worker की location से तो invoice की details से ना compulsory हो जाएगा and products की detail तो हर case में मतलब कौन-कौन सी detail common है एक तो आपकी जो original चालान issue किया था उसकी detail आपको देना कंबल सरी होगा हर case में दूसरी detail आपको देनी है product की detail description of goods किया था unique quantity किया थी मतलब किस तरह किस type में था quantity किया थी Excel value क्या थी तो यह common है इसके बाद change क्या हो जाएगा अगर आप job worker से job worker पर वेज रहे हैं तो नया चालान number अगर job worker से supply कर रहे हैं तो invoice number अगर आप job worker से return ले रहे हैं तो कोई भी detail और extra feed नहीं करनी पड़ेगी other than original चाला number and product details I think यह आपको clear हो गया होगा इसके बाद जब आपकी detail फिल हो जाएगी आप validate करके देख लेंगे validate में आप last seat में देखाएंगे कि सारी चीज validated है या नहीं तो validated है यहाप मतलब आपकी seat okay है इसके बाद आप again import export file पर जाएंगे यहाँ पर generate file to upload करेंगे प्रोसेसिंगे टेक सम टाइम जैसे ही आप okay कर देंगे आपकी यह फाइल जनरेट हो जाएगी path मांगेगी आप दे सकते हैं export completed तो यह path आप कहीं पर भी दे सकते हैं desktop पर जैसे मैं आप यह path दोंगा इस file का file का नाम आप सेव कर सकते हैं जैसे मैं सेव कर रहा हूं quarter one itc04 यह file मैंने save कर दी है desktop पर जिसे मैं upload के time पर upload करूंगा online utility पर जाकर तो यह मैंने file save कर दी अब online utility पर जाएंगे login करेंगे and आपकी file save होई चुकी है desktop पर तो उसे upload कर देंगे तो upload कैसे करेंगे वह भी online देख लेते हैं login करने के बाद आपका return dashboard पर जाएंगे services मैं returns मैं ITC forms यहां पर आपको ITC 01 देख रहा है 04 prepare offline तो prepare तो हम करी चुके हैं बस upload करना रह गया है तो upload कैसे करेंगे select करेंगे file को quarter select करेंगे कौन से quarter की file हम upload कर रहा है इसके बाद file choose कर लेंगे मैंने बताया था आपको desktop पर मैंने save की गई यह file तो select कर लेंगे दो कि आपको कि अजय कुर्ट बनाइटी जीड़ोफोर यह वाली file मैंने save की थी यह file upload हो गई है json file यह अगर मैं 15 मिनट बाद refresh करूँगा तो यह file का status दिख जाएगा मुझे कि यह सही है या इसमें कोई error है अगर error होगा तो error file मैं json file download करूँगा and download के बाद इसमें import data कर दूँगा जो excel sheet में यह utility हमें मिली है उसमें import data from file करूँगा अगर कोई error होगा तो I think यह आपको clear हो गया होगा इसके बाद आप online for initiate filing पर जाएंगे इसमें data select करेंगे जो भी आपको data है data मैं अप्लोड करी दिया है एक चीज़ ज़रूर है कि यह offline utility के थुरू ही जाएगी जैसे यह आ रहा है आपकी detail number of records 609 थे टेक्सल वैल्यू तो यह मैं file लेटन कर सकता हूं अभी file लेटन नहीं करेंगे काउंकि यह सिर्प मैंने डेमो के लिए रखे थे आपको यह clear होगा आपको यह वीडियो पसंद आई होगी ऐसे ही लेटेस्ट अब्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूला है अगर आप पर्स्टाइम व्यूर्स हैं और लाइक किजिए शेयर किजिए इस वीडियो को थेंक यू